Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज की इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी बनारस में है, आप उसका ये पेपर देख रहे हैं BCom 3rd year वालों का, और ये 2021 का पेपर है। 2022 में मैंने आने वाले क्वेश्चन दे रखे हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, बिल्कुल नीचे जाइए और वहां आपको मिल जाएगा, ठीक है। और जो प्लेलिस्ट का लिंक है या फिर प्लेलिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक हमारा दूसरा चैनल है जिसका नाम है BCom By Paper Hacker, आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वहां में आपको केवल bcom की वीडियो मिलेंगी जो 2022 में आने वाले क्वेश्चन है। हम हर साल इंपोर्टेंट क्वेश्चन देते हैं जो आपके पेपर में आते होते हैं, तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं यहाँ पेपर आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको ये विश्वास हो जाए <clears throat> कि प्रीवियस ईयर के पेपर में किस तरीके से क्वेश्चन बने हैं और हमें किस लेवल से तैयारी करनी पड़ेगी, तब हम अच्छे नंबर ला पाएंगे। तो लेवल हमें प्रीवियस ईयर पेपर ही बताते हैं कि भाई इस तरीके से तैयारी करोगे तो हम अच्छे नंबर ला सकते हैं। <clears throat> तो प्रीवियस ईयर के पेपर आप सारे देख सकते हैं, हमने BCom By Paper Hacker YouTube channel पे भी डाल रखे हैं, या फिर आप अपने अपने यूनिवर्सिटी, जो भी अपनी यूनिवर्सिटी से हैं उसके हिसाब से देख सकते हैं। तो यहाँ देखो इकोनॉमिक जो एनवायरमेंटल है उसका पेपर है, जिसे हम आर्थिक पर्यावरण बोलते हैं। आर्थिक पर्यावरण का जो पेपर है आप देख सकते हैं, थर्ड पेपर के नाम से जाना जाता है ये। अब यहाँ मैं आपको दिखा दूं जो 2021 में पूछा गया था क्वेश्चन, उसको देख लो एक बार। पांच क्वेश्चन आपको देखो, 12 क्वेश्चन टोटल थे जिसमें से 5 क्वेश्चन करने थे शॉर्ट में, तो 8 नंबर के हिसाब से 5 क्वेश्चन 40 नंबर के हो जाते हैं। तो मैं वो आठों आपको 12 क्वेश्चन दिखा देता हूं, 5 क्वेश्चन करना है बस, आपको जो दिल करे वो कर सकते हो। 5 क्वेश्चन एनी अटेंड करना है, ठीक है। अब यहां देखो पहला क्वेश्चन दिया था कि बी निवेश क्या होता है, विनिवेश की परिभाषा आपसे पूछा गया था, विनिवेश की परिभाषा बताओ, पहला क्वेश्चन। उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था <clears throat> कि निर्जीकरण की परिभाषा बताओ। ये क्वेश्चन छोटे छोटे क्वेश्चन थे और बड़े आराम से आप कर देते। इन क्वेश्चनों को केवल 150 वर्ड में आंसर देना होता है, मतलब जो शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं उसको 150 वर्ड में शब्द लिख दीजिए, मतलब जो लिखना है शॉर्ट में लिख दो। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि सामाजिक अन्याय से आप क्या आशय है, मतलब किसकी पर, इसकी परिभाषा आपको लिखने के लिए बोला गया। यहां बोला गया भुगतान जो संतुलन होता है उससे आप क्या अभिप्राय है, मतलब उसकी भी परिभाषा पूछेगी, भुगतान संतुलन से <clears throat> की परिभाषा बताओ। वही बात है, डिफाइन करना है सब कुछ, आपको परिभाषा करना है, <clears throat> ठीक है ना। भुगतान संतुलन की परिभाषा क्या है, क्या अभिप्राय है, क्या समझते हो, ये सब परिभाषा को रिलेटेड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया क्वेश्चन कि औद्योगिक जो रुग्णता के कारण संक्षेप में वर्णन करिए। ये सारे क्वेश्चन हमने इंपोर्टेंट दिए थे, वही क्वेश्चन एग्जाम में आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप देख सकते हो मौद्रिक नीति के उद्देश्यों का वर्णन करिए, ये भी क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया औद्योगिक नीति से आप क्या समझते हैं, ये भी क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट दिया था। सारे क्वेश्चन वही आए थे जो मैंने आपको दिए थे पेपर में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व व्यापार संगठन के उद्देश्य क्या होते हैं, उस पर प्रकाश डालिए। विश्व व्यापार संगठन क्या होता है, ये आपसे पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन गया विश्व बैंक के कार्य और उनके संक्षेप में उदाहरण दीजिए। विश्व बैंक के कार्य क्या होते हैं, ये देखो क्वेश्चन पूछा गया, ये भी पेपर में आया था, ठीक है। <clears throat> जो क्वेश्चन मैंने बताए थे वही क्वेश्चन छपे थे टोटल, और वही मैंने आपको 2022 में भी दिए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख लेना, फिर मत कहना कि मुझे ये बताया नहीं, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहां बोला गया देखो अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष के उद्देश्यों के बारे में पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है सामान्यीकृत जो अधिमान है उनके व्यवस्था के बारे में पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था वो बोला प्रतिकार, ठीक है, प्रतिकार व्यवहार क्या होता है उसके बारे में आपसे पूछा गया। तो ये थे व्यापार, सॉरी प्रतिकार व्यापार के बारे में, ये थे 2021 में आने वाले शॉर्ट क्वेश्चन। अब देखो लॉन्ग क्वेश्चन क्या क्या पूछे गए थे वो देख लो। लेकिन आप 2022 में आप पेपर देने वाले हैं या फिर 2023 में पेपर देने वाले हैं तो आप अभी हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ BCom By Paper Hacker को सब्सक्राइब कर लो, ताकि जो भी अपडेट मिले वो सबसे पहले आपको मिले। और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, 2022 में आने वाले क्वेश्चन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया, इसमें दो क्वेश्चन आपको अटेंड करने हैं। ती, 30 नंबर का एक क्वेश्चन था 2021 के पेपर में, 60 नंबर के लॉन्ग क्वेश्चन पूछे गए थे, मतलब 6 क्वेश्चन पूछे गए थे जिसमें दो क्वेश्चन करने थे। अब पहला क्वेश्चन पूछा गया कि आर्थिक पर्यावरण से आप क्या समझते हैं और आर्थिक पर्यावरण के घटकों के बारे में बताइए, घटक कौन कौन से हैं, तो वो आपको करना था, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, बेरोजगारी से आप क्या समझते हैं, बेरोजगार के विभिन्न प्रकार बताइए। तो बेरोज ये तो सब आप बना बना के कर सकते हो, कुछ एक्स्ट्रा नहीं, मतलब फालतू ये सब हम पढ़ चुके हैं बहुत पहले ही, जो कि बेरोजगारी क्या है, बेरोजगारी के ऊपर आप बना बना के कर सकते हैं सब कुछ। यहाँ बोला गया क्षेत्रीय असंतुलन किसे कहते हैं, भारत में क्षेत्रीय असंतुलन के कौन कौन से कारण हैं उनके, ठीक है, और भारत में उसे दूर करने के कौन कौन से उपाय हो सकते हैं। तो उपायों के बारे में देखो बोला गया कौन कौन से कदम उठाए जा सकते हैं उनको दूर करने के लिए, कौन कौन से उपाय हैं उनके बारे में बोला गया। चौथा क्वेश्चन पूछा गया राजकोषीय नीति से आप क्या समझते हैं, भारत की वर्तमान में राजकोषीय नीति की विवेचना करिए, मतलब कि राजनीति जो है, राजकोषीय नीति है वो क्या होती है उसकी परिभाषा आपको बताना है, और वर्तमान में राजकोषीय नीति की कौन कौन सी मतलब पोजीशन आ चुकी है, व्यवस्था है, उनके बारे में बताना है, प्रेजेंट में क्या पहले क्या थी। <clears throat> उसके बाद में है विश्व व्यापार के संदर्भ में जो विकासशील देश है उनकी समस्याएं क्या है, उनके समाधान से जो समाधान है उनके लिए सुझाव आपको बताना है, ये क्वेश्चन पूछा गया। और वही छठा क्वेश्चन पूछा गया, विश्व कह सकते हैं विकासशील देश की जो दृष्टि से प्रिया ये कहा जा सकता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का व्यापार <clears throat> एवं विकास सम्मेलन सफलतापूर्वक तुलना में विफल रहा है, और क्या आप इस कथन का कथन से सहमत है, यदि है तो क्यों, या नहीं है तो क्यों, आपसे पूछा गया। ये क्वेश्चन आपसे, आप देखो एक क्वेश्चन रिटन एग्जाम बिल्कुल आराम से क्वेश्चन कर सकते हो, कोई आसान नहीं, कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं आए थे, आप बना बना के भी क्वेश्चन करे ना तो कॉपी भरा हो तो भी नंबर मिल जाता है। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि Paper Hacker यूट्यूब को अभी सब्सक्राइब कर लेंगे। ये था 2000, आप देख रहे हैं कि 2021 का पेपर मैंने आपको कंप्लीट बता लिया। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो भी ले सकते हैं, कोई इशू नहीं, मैं आपको स्क्रीनशॉट लेने से मना नहीं करूंगा कि आप स्क्रीनशॉट मत लीजिए, बिल्कुल लीजिए, आपका हक बनता है, क्योंकि आप Paper Hacker यूट्यूब की फैमिली से जुड़े हुए हैं, ठीक है, क्योंकि आप Paper Hacker की यूट्यूब चैनल फैमिली से जुड़े हुए हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करना। Thank you for watching this video, bye bye.